दोस्तो अपने कार और वाहिक्स में disc brakes तो जरूर दिखे होंगे। और अब तो cycles में भी disc brake आने लगए। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचाएं कि disc brake में ये holes क्यूं होते हैं। चलिए मैंब बताता हूँ। दोस्तो, disc brake वाली bike या car चलाने के बाद, आपने कभी notice किया होगा कि ये disk गरम हो जाती है क्योंकि breaking system friction पर काम करता है और जब friction होता है तो heat generate होती है जिससे ये disk गरम हो जाती है और इस disk के गरम होने के कारण इसमें holes बनाए गए हैं ताकि ठंडी हवा इन holes से pass हो सके जिससे इस disk का temperature कम हो जाएगा और साथ ही ये disk break लंबे time तक काम करेगा ये one of the reason है जिसके करण disk break में holes होते हैं तो दोस्तों वीडियो अच्छी लोगी हो तो वीडियो को like करें और ऐसे ही और amazing वीडियो के लिए channel को subscribe करें